तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कुछ पोदे फलदार पोदे जो आप अपने गार्डन में या फिर करके आंगन में लगा सकते हो जो कि बहुत ही कम प्राइज में आपको मिल जाएंगे अच्छे से बाजर में उसका प्रांट आपको लेकर आना है और कुछ पोदे तो ऐसे भी है जिन्हें आप गर पर ही तयार कर सकते हो तो चलिए इस वाली बारिज में लगाना जरूर कौन-कौन से पोदे है चलिए बता देता हूँ आपको तो चलिए वीडियो की तरफ अगर फलो की बात कर रहे है तो फिर आम को कैसे छोड़ सकते चोकी है फलो का राजा तो आम की गुटली अगर आपके पास पड़ी है तो उसको आप चमीन में दबा दीजिए और तकरिबन दो महिने में उसका एक अच्छा प्लांट आपको आपके सामने दिखी जाएगा और ये बहुत ही कम पानी और कम मेंटेनेस में चलने वाला एक प्लांट है जिसमें आपको ज़्यादा कैर भी नहीं करने पड़ती और बड़े ही आसानी से इसको लगा के पांच साल तक आपको थोड़ी कैर करनी है उसके बाद आप इस पोदे से फल ले सकोंगे अगर आपको कुछ नॉलेज नहीं है इसको कैसे लगाना है कैसे क्या करना है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हो हम चोपी आज फल दिखाने वाले है इस बारिश के मोसम में आप लगा सकते हो उसके उपर आप कुछ भी क्वेस्टन हो तो इस वीडियो के नीचे कॉमेंट करके आप हमें बता सकते हो दूसरे नंबर पर है चांबून चांबून किसको पसंद नहीं है आपको नहीं पसंद तो आप हमें कमेंट में बताना जरूर तो चम्बुन का पौधा आप चम्बुन चो भी बाजार में मिलता है उसको दो तिन सीट्स आपके मुँमे से निकालके जमिन में दबा दालिये और कुछी दिनों में प्लांट आपका खड़ा हो जाएगा उसको बाद आपको 10 साल की वेट करनी पड़ेगी उसके बाद आपक फल में लेंगे लेकिन फल में रहेंगे जरूर और बहुत ही कम आपको कुछ भी खाद डालने के जरूरत नहीं है जमिन में लगा दीजिए कोई टेंशन लेने के जरूरत नहीं है बाद अपने आप बड़ा होता रहेगा और फल आते रहेंगे तो तीसरा प्लांट है सिता फलका ये भी आप बड़े ही आसानी सी है बाजार में खरेत के आईए उसके सिट्स आपके करके आंगन में दबाट दीजिए जमीन में और कुछ ही तकरीबन 15 से 20 दिन में आपका छोटा प्लांट तयार हो जाएगा और अगर आप इसकी 5 साल अच्छे से क्यार करते हो तो कुछ इस तरीके का प्लांट बन जाएगा उसके बड़ आप इस पोदे से सिता फलको हार्विस्ट कर पाएंगे ये भी बहुत ही कम मेंटेनस में चलने वाला पोदा है अगर आप बाजार से पका हुआ निमू लेके आते है उसके अंदर से जो भी सित्स निकलता है उसको आप बारिश के मौसम में लगाते हो तो वो बहुत ही अच्छी तरीके से चर्मिनेट हो जाता है निमू के पोदे पर फल आना 5 साल के बाद शुरू होते है तो आप अप लगा दीजिए और वेट कीजिए 5 साल के बाद और आपको निमू मिल जाएंगे अगर आपको जानना है कि बर्ज कराफ्टिंग निमू के उपदे पर कैसे की जाते उसके वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वो वीडियो में मैंने बताया है कि कैसे आप चोटे पदे पर से भी निमू को कलेक्ट कर पाओंगे दोस्यों के पास पपीते का पोदा है तो वहां से आप सिट्स को ले आईए और आपके चमी पर डाल दीजिए तो कुछी दिनों में आपके साथ आपके सामने एक पोदा दीख साएगा जो की होगा पपीता का ये भी बहुत ही लो मेंटेनस में चलने वाला प्लांट है जो लगा सकते हो तो दोस्तों जो भी आपको अपने दो प्लांट बताने वाला हूँ वो आप सिट्स से थूड़ा सा कुम्प्लिकेटेड होगा उसको बढ़ा करना तो फिर आपको डाइरेक्ट नरसरी पर पहुँचना है अभी वह नरसरी से ले के आए ये आनार का पोदा वो भी बहुत ही कम मेंटेनस में चलने वाला एक पोदा है जो कि आप अपने करके अंगन में लगा सकते हो और दोस्तों जो भी लास्ट वाला पोदा है वो चिकू का है चिकू को भी आपको छाया चाहिए तो ये प्लांट बेश्ट रहेगा नीम का पोदा और चिकू का पोदा वो आपको अच्छे से थंड़क दे सकेंगे और इसके पत्ते जितने नए आते है उसके बाद ही किरते है ताकि पहले नए पत्ते आ जाते है उसके बाद ही किरते है तो आप इसको चाया लेने के लिए भी लगा सकते हो और फल भी मिल ही जाएंगे तो दोस्तों अगर आपक ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कॉमेंट में जरूर बताना तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा वो आप हमें कॉमेंट में तो बता ही सकते हो लेकिन हमारे साथ चुदने के लिए इस वीडियो को लाइक करो अपने दोस्तों को शेर करो रिष्टेदारों को शेर करो ताकि उसके उनके पास भी थोड़ी सी चमी है करके आंगर में तो वो भी अपिल लगा दे तो बस यही था आज का वीडियो और आपको और कैसे वीडियो चाहिए वो आप हमें इस वीडियो के कॉमेंट में ज़रूर बताना तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ तक तक के लिए शुक्रिया हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में